हेलो hindi mediumacademy में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम देखेंगे कक्षा 8 का जो अध्याय 9 है गणित का, बीजीय व्यंजक एवं सर्वसमिकाएँ, इसके बहुविकल्पीय प्रश्न का भाग दो। भाग एक मैं इससे पहले अपलोड कर चुका हूं और ये पूरा चैप्टर भी अपलोड कर चुका हूं। तो अगर आपको इस चैप्टर में कहीं भी कोई दिक्कत है तो इसके पूरे प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं। फिलहाल शुरू करते हैं प्रश्न एक से। तो ये जो पहला प्रश्न है, ठीक है, बहुत आसान सा है। पिछली वीडियो में भी कुछ ऐसा ही प्रश्न था पहला, ठीक है, बट आपको ये पता होना चाहिए, इसलिए मैंने सिमिलर क्वेश्चन रखा ये। तो यहाँ पे बोला गया है निम्न में से कौन सा समान पद का समूह है, ठीक है। आपको यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, ए बी सी डी, ठीक है। समान पद हम कैसे पहचानते हैं? समान पद का मतलब है जैसे यहाँ पे टू एक्स है तो ये एक्स वाला है तो इसके साथ एक्स वाला ही जो होगा वही समान होगा। मतलब जैसे यहाँ पे आगे थ्री वाई, तो ये समान नहीं है, ये असमान हो गया। एक एक्स वाला है तो एक वाई वाला है, ठीक है ना। इसी तरह से यहाँ पर देखो अगर ये जेड वाला है तो दूसरा भी जेड होना चाहिए, लेकिन दूसरा क्या है यहाँ पे एक्स है तो ये भी समान नहीं है, ठीक है। यहाँ पर वाई है लेकिन यहाँ पर पी है, ये भी समान नहीं है, ठीक है। एक जैसा कहाँ पे है, देखो यहाँ पे फोर वाई, यहाँ पे सिक्स वाई, ठीक है ना, दोनों वाई वाले हैं तो हम बोलेंगे ये समान पद है, ठीक है। तो जो सही उत्तर होगा वो कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन डी, क्योंकि इसमें देखो जो चर है वो एक जैसा होना चाहिए, यहाँ पर भी वाई, यहाँ पर भी वाई, तो ये समान पद होंगे, ठीक। तो अब देखो जो प्रश्न संख्या दो है इसमें बोला गया है दो एक्स जमा तीन वाई जमा पाँच जेड, जो ये बीजीय व्यंजक है ये एक पदी है या फिर द्विपदी है या त्रिपदी है या इनमें से कोई नहीं है, ठीक है। आप कमेंट में अपने आंसर दे सकते हैं। तो यहाँ पर देखो हम कैसे पहचानते हैं कि कितने पद होंगे, बीच में जब जमा या घटा का निशान आ जाए तो वो पद अलग अलग होते हैं, मतलब ये एक अलग पद है, ये अलग है और ये अलग है, ठीक है। तो देखने में यहाँ से आप गिनोगे तो एक दो तीन, कितने पद हुए ये, तीन पद हुए। जब यहाँ पर तीन पद है तो इसको हम क्या बोलेंगे कि ये त्रिपदी है, ठीक है। ध्यान ये रखना कि जो ये पद हैं ये असमान पद होने चाहिए। अगर समान पद होता कोई, मतलब जैसे ये एक्स वाला है और अगर ये भी एक्स वाला ही होता तो हम इसको अलग अलग नहीं गिनते, तब हम उसको एक ही मानते, क्योंकि तब वो दो एक्स और तीन एक्स जुड़ के पाँच एक्स हो जाता, ठीक है ना। बट यहाँ पे तो असमान है, ये एक्स वाला है, ये वाई वाला है, ये जेड वाला है, तो इनको हम अलग अलग गिनेंगे, ठीक। जैसे देखो जो अगला प्रश्न है इसमें क्या बोला गया है, चार एक्स जमा पाँच एक्स जमा छः एक्स, बीजीय व्यंजक जो है, ठीक है, ये फिर से वही ऑप्शन है, एक पदी होगा, द्विपदी होगा, त्रिपदी होगा या इनमें से कोई नहीं होगा। अब देखने से क्या लग रहा है, यहाँ पे प्लस आया तो ये अलग होना चाहिए, ये अलग होना चाहिए, अलग होना चाहिए, एक दो तीन, है ना, त्रिपदी जैसा लग रहा है लेकिन है नहीं। क्यों?
क्योंकि देखो ये भी x वाला है, ये भी x वाला है, ये भी x वाला है, तो ये तीनों तो समान पद है। जब समान पद होगा तो इनको हम अलग अलग नहीं गिनेंगे। मतलब ये देखो अगर आप सॉल्व करो इसे तो चार एक्स में पांच एक्स जुड़ गया नौ एक्स, नौ एक्स में छह एक्स जुड़ गया पंद्रह एक्स। तो असलियत में ये पंद्रह एक्स ही लिखा है, बस उसको तोड़ के लिख दिया है। तो यहाँ पर एक ही पद है तो इसको हम बोलेंगे एक पदी। फिर से समझ लो इसको हम एक पदी क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये सारे समान पद है, ये भी एक्स वाला, ये भी एक्स वाला, ये भी एक्स वाला। जब सारे समान पद होंगे तब हम उनको अलग अलग पद नहीं मानते हैं, ठीक है। तो ये एक ही पद है, मतलब एक पदी, ठीक। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न है बारह एक्स वाई व्यंजक का संख्यात्मक गुणांक क्या है, ठीक है। आपके पास चार ऑप्शन है। संख्यात्मक गुणांक का क्या मतलब है कि जो यहाँ पर एक्स वाई है, जो ये चर है, ये हटा दो, ठीक है। यहाँ पर क्या बचा देखो बारह, तो इसका संख्यात्मक गुणांक क्या हो जाएगा बारह, ठीक। तो ये चौथा प्रश्न भी आपको समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न देखो, ठीक है, और ट्राई करो कि आप इसका उत्तर दो पा, दे पाओ, ठीक है। क्या बोला गया है, यहाँ पे हमारे पास है x, ठीक है, और ब्रैकेट में है x माइनस तीन और जमा में है दो। हमें इसका मान बताना है कितना होगा, किसके लिए, x बराबर चार के लिए, ठीक है ना। x का मान यहाँ पे चार रखना है, तो अगर x का मान चार इसमें रखा जाए तो इस पूरे को कैलकुलेट करने के बाद कितना आएगा वही हमें बताना है, ठीक है। आपको वीडियो रोकनी है और इसका उत्तर लिखना है। तो देखो अब मैं इसको करता हूँ, अगर हम x की जगह चार रखेंगे, मतलब जहां जहां x वहां चार रख दो, यहाँ पे x है इधर चार लिख दिया, यहाँ पे x है चार लिख दिया, माइनस तीन ऐसे ही रहने दो, प्लस दो ऐसे ही रहने दो, तो चार का चार रहेगा, चार में से तीन घटाओ, पहले ब्रैकेट सोल्व होता है तो चार में से तीन गया एक बचेगा, और जमा में कितना है दो, तो चार गुणा एक चार हो जाएगा, क्योंकि ब्रैकेट में से चिपका के लिखना तो गुणा होती है, तो चार गुणा एक चार जमा में दो कितना आ जाएगा, चार और दो छः, ठीक है, चार और दो जोड़ोगे छः मिलेगा आपको। तो कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन ए, क्योंकि यहाँ पे कितना दिया गया है छः, ठीक है। तो ये समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या है कि इसको और इसको अगर हम जोड़ें यानी योग निकालें तो कितना आएगा, ठीक है। फिर आप क्या करना है, फिर से आपको वीडियो रोकनी है और ट्राई करना है कि कमेंट में आप इसका उत्तर लिख पाओ, ठीक है। तो चलो यहाँ पर देखो कितना लिखा हुआ है, पाँच एम और ब्रैकेट में कितना है तीन माइनस एम, ठीक है। इसका हमें योग निकालना है, ठीक है ना, मतलब इसमें जोड़ना है। योग का मतलब क्या हुआ, इन दोनों को जोड़ दो, यानी कि इसमें जोड़ना है ये चीज। यहाँ पर क्या है छः एम स्क्वायर माइनस तेरह एम। ठीक है भाई, तो यार देखो पहले तो इसको सॉल्व करो, ये ब्रैकेट के बाहर है तो मतलब ये गुणा में है, तो पहले ये जाएगा अंदर, तीन से गुणा होगा, ठीक है, तो पाँच गुणा तीन पंद्रह और साथ में एम है, तो यहाँ हो जाएगा पंद्रह एम। फिर यही जाएगा इसके पास, तो प्लस माइनस, पहली बात तो यहाँ माइनस आएगा, पाँच और एम और एम, एम का स्क्वायर, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ है प्लस छः एम का वर्ग माइनस तेरह एम। अब देखो समान पद आपस में जुड़े या घट सकते हैं, तो यहाँ पर देखो ये एम वाला है तो इसके समान पद क्या होगा, एम वाला ही होगा, ये रहा, ठीक है। तो पंद्रह एम माइनस तेरह एम, कितने एम बचेंगे, दो एम, और साथ ही साथ छः एम स्क्वायर है, ये भी एम स्क्वायर है, ठीक है ना, यहाँ पर भी एम की घात दो है, यहाँ पर भी एम की घात दो है, ये भी समान पद है। जैसे ये दोनों समान पद थे वैसे ये दोनों समान पद है, तो इनका भी सॉल्यूशन निकल सकता है। तो छः एम स्क्वायर प्लस का है, पाँच एम स्क्वायर माइनस का है, निशान अलग अलग होता है तो घटाते हैं। छः एम स्क्वायर में से एक एम, पाँच एम स्क्वायर गया, एक एम स्क्वायर बचा, निशान उसका लगाते हैं जिसमें से घटाए, तो छः में से पाँच घटाए तो छः के आगे क्या है प्लस, यानी कि क्या बच रहा है देखो इनमें से कौन सा ऑप्शन है, एम स्क्वायर पहले लिखा है, चलो अगर मैं एम स्क्वायर पहले लिख दूँ तो दो एम स्क्वायर बाद में आएगा और क्या, तो देखो इससे मिलता जुलता कुछ है क्या, M square plus two M, M square plus two M, यानी कि ऑप्शन सी, ठीक। तो ये भी समझ में आ गया होगा। तो देखो जो अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या सात, इसमें बोला गया है माइनस चार पी और सात पी का गुणनफल कितना होगा। मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन पिछली वीडियो में था तो रिपीट हो गया क्वेश्चन, चलो कोई बात नहीं। तो यहाँ पे क्या है माइनस चार पी और सात पी क्यू, ठीक है, इसका हमें क्या करना है, गुणनफल निकालना है। तो कैसे करोगे देखो यार, माइनस चार गुणा में सात कितना हो गया, माइनस का अट्ठाईस, प्लस माइनस माइनस, पी गुणा पी कितना हो गया, पी की घात दो, साथ में क्यू भी है, तो माइनस अट्ठाईस पी की घात दो क्यू, कौन सा है, माइनस अट्ठाईस पी की घात दो क्यू, ऑप्शन ए, ठीक है। तो ये भी हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला जो प्रश्न है इसमें बोला गया है ए प्लस बी और सात ए स्क्वायर बी स्क्वायर का गुणनफल इनमें से कौन सा होगा। आपके सामने चार ऑप्शन है। देखो ब्रैकेट में क्या है, ए प्लस बी, इसको हमें किससे गुणा करना है, सात ए का वर्ग बी का वर्ग, तो इसको बाहर लिख देते हैं यहाँ पे सात ए का वर्ग बी का वर्ग। कैसे गुणा होगा, पहले ये पूरा जाएगा और ए से गुणा होगा, ठीक है। तो जब ये ए से गुणा हुआ होगा तो बस ए की घात तीन हो गई होगी, मतलब सात ऐसे ही रहेगा, ए की घात दो, ए की घात एक, यानी ए की घात तीन, बी की घात दो। फिर ये पूरा जाएगा और बी से गुणा होगा, यानी कि प्लस सात ए का वर्ग और बी की घात दो, बी की घात एक, यानी बी की घात तीन। कौन सा ऑप्शन दिख रहा है ये, ऑप्शन ए, ठीक है।
चलो ये भी हो गया। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है, x की घात पाँच गुणा x की घात चार गुणा x की घात तीन, इनमें से क्या होगा। तो यहाँ पर देखो सबका आधार कितना है x, सबका आधार कितना है x, और इनके बीच में क्या हो रही है, गुणा। मैंने आपको क्या बताया था, जब आधार एक जैसा हो और गुणा हो रही हो तो घातांक को हम जोड़ देते हैं, मतलब इसका उत्तर कितना आएगा, x की घात, इनको जोड़ दो पाँच चार तीन, ठीक है, ये पाँच चार तीन जोड़ दो, पाँच चार नौ और तीन बारह, यानी x की घात कितनी आ गई, बारह। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन ए। ठीक है, अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अब देखो जो अगला प्रश्न है यानी प्रश्न संख्या दस, इसमें बोला गया x जमा चार x माइनस चार का मान कितना होगा। आपके पास ये चार ऑप्शन है। ठीक है, पहला क्या है, देखो ब्रैकेट में x प्लस चार और फिर क्या है x माइनस चार। ठीक है, तो इसको आप कैसे करोगे, देखो मैंने आपको फॉर्मूला पढ़ाया था कि अगर a प्लस बी और a माइनस बी हो, याद करो ये फॉर्मूला, तो ये होता है a का वर्ग कर दो माइनस बी का वर्ग कर दो। ठीक है, मतलब एक चीज़ पहले प्लस में है वही चीज़ फिर माइनस में है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या करना है, जो ब्रैकेट के शुरू में है उसका वर्ग निकालो और माइनस में जो ब्रैकेट के बाद में है दोनों में उनका वर्ग निकालो, माइनस कर दो। तो यहाँ शुरू में क्या है x, तो x का वर्ग निकालो माइनस कर दो, बाद में क्या है चार, चार का वर्ग कितना हो जाएगा, x का वर्ग माइनस सोलह, चार का वर्ग हो गया सोलह। ठीक है, तो देखो ये ऑप्शन कहीं दिख रहा है क्या, एक्स स्क्वायर माइनस सोलह ऑप्शन सी। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको ये दस प्रश्न समझ में आ गए होंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।